मेरे प्यारे देश्वासियों, आज से तीन दिन बात, यानी 28 सितंबर को अमरित महोच्छव का एक विशेश दिन आ रहा है। इस दिन हम भारत मा के वीर सपूत बगत सीन जी की जैनती मनाएंगे। बगत सीन जी की जैनती के ठीक पहले उन्हें स्रधानली स्वरूप एक महत्वपुन नेने किया है। यह तह किया है कि चंडिगर्ट एरपोर्ट का नाम अब शहीद भगत सीन जी के नाम पर रखा जाएगा। इसकी लंबे समय से प्रतिक्षा की जा रही थी। मैं चंडिगर्ट, पंजाब, हर्याना और देश के सभी लोगों को इस नेने की बहुत बदबधाई देता हूँ। साथियों हम अपने स्वतंत्रता सेनानियों से प्रेणा ले, उनके आदर्सों पर चलते हुए उनके सपनों का भारत बनाएं, यही उनके प्रति हमारी सरधांजली होती है। शहीदों के समारक, उनके नाम पर स्थानों और स्थानों के नाम हमें कर्तव्य के लिए प्रेणा देते हैं। अभी कुछ दिन पहले ही, देश ने कर्तव्य पत पर नेता जी सुभा चंदर बोश की मुर्ति की स्थापना के जरिये भी ऐसा ही एक प्रयास किया है। और अब शहीद बगत्री के नाम से चंडिगड एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है। मैं चाहूंगा अमरित महोत्सव में हम जिस तरह स्वतंत्रता सेनानियों से जुड़े विशेष्ट अवसरों पर सेलिबरेट कर रहे हैं। उसी तरह 28 सितंबर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवश्य करे। वैसे मेरे प्यारे देश फास्यों आप सभी के पास 28 सितंबर को सेलिबरेट करने की एक और वज़े भी है। जानते हैं क्या है। मैं जर्ब दो शब्द कहूंगा। लेकिन मुझे पता है आपका जोश चार गुना जादा बढ़ जाएगा। ये दो शब्द हैं सर्जिकल स्ट्राइक। बढ़ गया न जोश। हमारे देश में अमरित महोत्सव का जो अभियान चल रहा है। उन्हें हम पूरे मनोयोग से सलिबरेट करें अपनी खुशियों को सब के साथ साजा करें।